हेलो एवरीवन, आज हम ganga के बारे में पढ़ेंगे। हालांकि हम सबने ganga के बारे में पहले से बहुत कुछ पढ़ रखा है, लेकिन आज क्या स्पेशल क्या है, जो ganga के लिए Namami Gange परियोजना चल रही है वो उसकी सफलता, कितना काम हो चुका है, कब शुरुआत हुई थी, क्यों हुई थी, ये सब हमको आज देखना है। क्योंकि ये न्यूज़ में है, इसके कुछ डेटाज रिलीज़ हुए हैं जिसकी वजह से हमें इसको आज पढ़ना होगा। तो शुरू करते हैं। और हाँ, ये टॉपिक तुम्हारा यूपी पीसीएस के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, और क्योंकि इससे रिलेटेड सबसे ज़्यादा प्रोजेक्ट्स यूपी में ही रन कर रहे हैं। और इसके अलावा ये, अ, टॉपिक उन राज्यों के एग्ज़ाम्स के लिए भी इम्पोर्टेंट है जहाँ जहाँ भी ganga नदी का विस्तार है और जहाँ पर भी ये परियोजना वर्क कर रही है। So let's start. The Namami Gange project was launched by central government in June 2014. Its aim to serve two objectives of effective abatement of pollution and conservation and rejuvenation of national river Ganga. हम सभी जानते हैं Namami Gange project बेसिकली सफाई के लिए है, ganga की सफाई के लिए। लेकिन हम ऐसे तो लिख नहीं सकते कि हाँ बस सफाई करनी है, कूड़ा हटाना है। हम प्रॉपर वे में लिखेंगे ganga को pollution free करना है और उसको पुनर्जीवित करना है, साथ-साथ बचा कर भी रखना है, गंदी नहीं करनी है। The Namami Gange project was appreciated during the United Nations Environment Program COP 15. हमारे इस प्रोजेक्ट को बहुत सराहा गया था, आ, जो, जो, आ, United Nation Environment Program हुआ था उसमें। ये कॉन्फ्रेंस कहाँ हुई थी? Canada में हुई थी। आ, United nation की, आ, 15 Biodiversity Conference थी। This is a great achievement actually because, uh, ganga केवल एक नदी भर नहीं है, बल्कि उसके किनारों पर 52 crore लोग रहते हैं, 52 crore आबादी रहती है ganga के किनारे जो भी शहर बसे हुए हैं। 40% of India's total GDP is dependent on the crop and tourism produced from this Ganga water. Ganga के पानी में, पानी से जो भी क्रॉप्स उगाई जाती हैं और जो भी tourism है वो इंडिया की GDP का 40% है। तो अगर हम Biodiversity के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो, आ, ये लाइफ गिविंग river जो है ganga, इसकी सफाई भी बहुत ज़रूरी है, जिससे 52 crore लोग निरोगी रहते हुए अपना जीवन यापन कर सकें। अब हम कुछ रिपोर्ट्स की बात कर लेते हैं। The report released at the United Nation Biodiversity Conference has accepted that this river flowing in the length of 2525 kilometre from the Himalayas to the Bay of Bengal has suffered major losses due to climate change, po-, population growth, pollution and industrialization. अब इस स्पेसिफिक इस पॉइंट से वनडे वाले एग्जामिनेशन में आता है कि जो ganga की टोटल लेंथ कितनी है, ठीक। तो वही इस रिपोर्ट में बताया गया है कि कहाँ तक ये एक्सपेंड हुई है और जिसकी वजह से इसको क्या-क्या प्रॉब्लम से फेस करना पड़ रहा है। एक तो पॉपुलेशन की वजह से गंदगी लोग फैलाते जा रहे हैं, गंदी करते जा रहे हैं ganga को, pollution उसका आ रहा है। दूसरी चीज़ इंडस्ट्री का सारा वेस्ट भी ganga में ही आ रहा है। But the Namami Gange project has revived the 1500 kilometre stretch of the river by making it pollution free. मतलब नमामि गंगे परियोजना ने नदी के 1500 किलोमीटर के हिस्से को प्रदूषण से मुक्त कर इसको फिर से रिवाइव किया है, यानी कि पुनर्जीवित किया है। Along with the cleaning catchment area of the river, along with planting new forest in 30,000 acre on its bank, the old forest was also properly protected. मतलब ganga के किनारे की सफाई के साथ साथ जो हम नए पेड़ लगा रहे हैं उसके अलावा भी हमको जो पुराने जंगल हैं उनको भी प्रोटेक्ट करना होगा। अगर ये जंगल की बहाली नहीं होती तो दो, 2030 तक 25 करोड़ टन कार्बन उत्सर्जन की मात्रा बढ़ती, जो इस क्षेत्र की आबादी जैसे कि जल जीव, अ, मतलब पानी में रहने वाले जो जीव हैं वो, पशु पक्षी, इनके लिए बहुत बड़ा संकट हो जाता अगर हम पुराने जंगलों को प्रोटेक्ट नहीं करते तो। Conservation and restoration of wildlife species were also among the goal of this project. इस महत्वपूर्ण योजना के अंतर्गत ganga में गिरने वाले जल को रोकने के साथ साथ इसके दोनों किनारों पर वन क्षेत्र विकसित करने का अभियान भी अभी चल रहा है। Although this project started as Ganga Action Plan about 35 years ago, तब से इस पर सैकड़ों करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। मतलब कि जो ganga एक्शन प्लान है ये आज से नहीं चल रहा है, ये 35 साल पुराना है, लेकिन जो ये परियोजना है ये 2014 में शुरू हुई, हुई थी। Namami Gange was started at 104 places with the foundation stone of 231 projects in the 5 states along the bank of Ganga. इसकी शुरुआत 5 राज्यों से हुई, 5 राज्यों में 104 जगहों से हुई जहां पर 231 प्रोजेक्ट शुरू हुए, जिसमें से 47 projects were started in Uttarakhand, 112 projects start in Uttar Pradesh, 26 in Bihar, 19 in Jharkhand and 20 in West Bengal, जिनका रिजल्ट United nation की रिपोर्ट में सामने आए हैं। The result of which have been revealed in the United Nation report. In Haryana and Delhi also, 7 schemes have been started on the tributaries of Ganga. The project involved in the campaign can be divided into 2 parts. इस प्रोजेक्ट को हम 2 पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। कैसे? पहला तो ganga को pollution free करना है, सेव करना है। दूसरा development work from the Ganga. ठीक। 8 biodiversity conservation centers were also developed along the bank of Ganga. It was impossible to run large and small passengers and cargo ships in, in the 1620 kilometer Ganga waterway between Varanasi and Haldia.
मतलब कि इतने बड़े वाटरवे को, इतने बड़े वाटरवे में कार्गो शिप्स को रन कराना पॉसिबल था, लेकिन अब वो इम्प्लीमेंट हो चुका है और अभी उसमें कार्गो शिप्स स्टार्ट हो गई हैं। इस वजह से गंगा के तटों पर पोर्ट सिर्फ पोर्ट ना होकर एक विकास और रोजगार का भी एक बड़ा माध्यम बन गया है। From this point of view the Namami Gange project has not only become a campaign to get rid of pollution. अगर हम इस पॉइंट पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो Namami Gange project सिर्फ एक कैंपेन नहीं रह गया है कि गंगा को साफ़ करना है, प्रिजर्व करना है, नहीं, अब ये एक व्यापार और रोजगार से संबंधित भी मुद्दा बन गया है। नमामि गंगे परियोजना केवल प्रदूषण मुक्ति का अभियान ही नहीं है, बल्कि व्यापार और रोजगार का भी एक बहुत बड़ा सोर्स बन गया है। कि इस परियोजना की सफलता तो हमने देख ही ली है, इससे होने वाले फ़ायदे भी हमने देख लिए हैं। तो ये था आज का टॉपिक। और हाँ, अगर ये सीरीज़ पसंद आ रही हो और तुम्हारे लिए हेल्पफुल हो तो प्लीज़ यार लाइक कर दो, और कुछ इम्प्रूवमेंट लग रहा हो, चाहिए हो वीडियोस में तो कमेंट भी कर सकते हो। Okay, then thank you.